Good morning students, how are you? कैसे आप लोग? I hope you all are fine. In the previous video, we have complete chapter number 3. Today we are going to start chapter number 4. Multiplication, addition हो गया, subtraction हो गया, अब क्या दाएंगे हम? Multiplication, okay बच्चो? So multiplication हम करते हैं, कैसे क्या होता है, हमें कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए हमें उसको understand करना पड़ेगा. First understanding multiplication. In the first box, I have written 6. Again I have written 6. Means मेरे first box में भी 6 है, second box में भी 6 है. तो 6 and 6 कितने होते हमें हमें पता हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 and 6, 12. तो addition हमको आता हैं. We can write 12. तो अब इसको multiplication फार में कैसे लिख सकते हम? यह कितने box है? कितने sets हैं? 2 sets हैं. तो we can write 1, 2 sets. तो we can write 2 into, number क्या है? Inside number is 6, 2, 6 and 12. We can say 2, 6 and 12. Means 2 sets होने चीए. 1st set में 6 है, 2nd set में 6 है. तो 6 and 6, 12. अगें, यहां पर क्या लिखें? मैंने box नहीं बनाया है. यह 1st, 2nd, 3rd, 4. तो कितने हैं? 1, 2, 3, 4. 5 के table तो हमको बहुत बच्पन से ही लान है. राइट ना? 5 1s आ 5, 5 2s are 10, 5 3s are 15, 5 4s are 20. means कितना set लिया हमने? 4 set of 5 is 20. Now, second is multiplication using all number line. तो multiplication को हम किस से करेंगे? solve, number line से. यहां पर क्या लिखा है? 2 into 4 equals to. यह 2 की table ऐसे 2, 4 time नहीं करना है. 4 के set कितने हैं? 2 set है. कितने set हैं? 2 set है. कितने के? 4 number के. तो first हम 0 पे खड़ जाएंगे. 4 number दिख रहा हमें. यह 4 number पे आ गया है. तो यह कितना set हो गया? 1 set. Second set और लेना पढ़ेगा हमें 2 sets ना. तो 1, 2, 3, 4. Second set कितने पे आगया हमारा? 8 play. तो answer is 2 set of 4 is 8. Means 2 4s are 8. On the base of this, we can solve our exercise 4.1. अब आप exercise 4.1 को देखेंगे. तो आपको पता चलेगा. यह दिखो. हमें cookies बहुत पसंद होती है खाना? Yes, मुझे तो बहुत पसंद है. तो आपको भी बहुत पसंद होगी. तो यहाँ पे मैंने 2 tray ली है. One tray में 7 cookies है. Second tray में भी 7 cookies है. अब मुझे तो पता है, आपको नहीं पता है ना? तो we can count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And middle one is 7. तो यहाँ पे भी 7 है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. अब यह कित्ती tray है? 2 tray है. There are 2 trays there. Then we can say group of. कितने group है? 2 groups are there, ना? We can say 2 groups of. 7 cookies. Right? 2 groups of 7 cookies. And we can write 2, 7, 14. Now, in the second part. 1, 2, 3 stars. In the second set. 1, 2, 3 stars. यहाँ पे कित्ने sets है? 3, 3 stars है. तो हम पहले add करके देख ले हैं. यह 1, 2, 3. 3 plus 1, 2, 3. 3 and 3 is 6. 3 and 3, 6. We have written 6. Now, in the multiplication form we can write. यह कित्ने set है? यह 1 set? 2 set. 2 sets of 3 is 6. Now, यह देखो. 3rd question is number line question in your book. Now, 4th question. 4th question यहाँ पे देखो. 1, 2, 3, 4, 5. कित्ने हैं यह 5? 5 हमने लिख दिया. इनमें मोती हैं. सबको हार पैंड़ना बहुत परसंद होता है ना girls को. Girls की मम्यों को भी boys की मम्यों को भी हार पैंड़ना बहुत परसंद होता है. यह पर्स की माला है. तो पल्स की छोटी-छोटी माला उसमें कितने-कितने पल्स है? 2-2 पल्स है तो फॉर्स वाल में 2 सेकंड में 2 थार्ड में 2 कोट में 2 सिस्थ में 2 तो टोटल कितने माला है? 5 है तो we can write 5 sets of 2 5-2s are 10 नौ इन दे सेकंड फॉर्म यहां पर कितने sets है? 1-2-2 माला है तो 1-2 वी can write 2 और फॉर्स वाली में कितने है? 1-2-3-4-5 1-2-3-4-5 दोनों में कितने 5-5 है? तो 2-5s are 10 तो हमें दोनों टाइप से answer आते हैं तो अब हमें यह पता चल गया कि multiplication कैसे करना है? तो आपको PDF मिन जाएगा और आपको क्या करना है? उससे exercise 4.1 करना है और मुझे क्या करोगे? उसकी photo send करना ओके बच्चों I hope आपको यह multiplication समझ गया होगा ओके बच्चों बाई Have a nice day Thank you